समर्थन की सभा को संबोधित करें।
आज जयपुर ग्रामीण आमेर विधानसभा में चुनावी सभा के अवसर पर हमारे बीच मंच पर मौजूद विधायक प्रशांत शर्मा जी, नवीन पिलानिया जी, विधायक मनीष यादव जी, आपके बीच पूर्व मंत्री आदरणीय शकुंतला रावत जी, हमारे चोमू विधानसभा से विधायक बड़ी बहन आदरणीय शिखा मील जी, हमारे साथ आए हुए rajasthan के छात्र वर्ग की आवाज, नौजवानों की आवाज, युवा साथी, ऊर्जावान नेता भाई निर्मल चौधरी जी, NSUI के प्रदेश अध्यक्ष भाई जाखड़ साहब, भादरा से विधानसभा के प्रत्याशी अजीत बेनीवाल जी, तमाम इस rajasthan के वरिष्ठ कांग्रेस जन, इस जयपुर ग्रामीण क्षेत्र के वरिष्ठ नेता हमारे कांग्रेस के, और अब आप जिनको सुनने के लिए बेताब हो, आदरणीय sachin pilot जी कुछ ही क्षणों के बीच हमारे बीच आ रहे हैं। अनिल चोपड़ा हमारे rajasthan विश्वविद्यालय, हमारे एशियाई में हमारे साथ काम किया। rajasthan विश्वविद्यालय में लंबे समय से NSUI को किसी ने पूरे पैनल में जीत दिलाई तो उसमें अनिल चोपड़ा का नाम प्रथम पंक्ति के अंदर आता है। और पिछले 12 सालों से आपके इस क्षेत्र के हर सुख दुख में कांग्रेस कार्यकर्ता के रूप में यूथ कांग्रेस मेहनत कर रहा है और उसी मेहनत की बदौलत rahul gandhi जी ने, sachin pilot जी ने, कांग्रेस आला कमान ने आपके बीच कांग्रेस का प्रत्याशी बनाकर अनिल चोपड़ा को भेजा है। देश का यह चुनाव दो विचारधाराओं का चुनाव है और यह चुनाव यह तय करेगा कि पिछले 10 सालों में भाजपा सरकार ने क्या काम किया। पिछले 10 सालों में मोदी और शाह ने जो वादे युवाओं से किए, रोजगार को लेकर हो, किसानों की MSP को लेकर हो, उन वादों का क्या हुआ? उन वादों का जवाब हम सब लोगों को मांगना है। यहां पर उपस्थित इस विधानसभा के माता पिता समान बुजुर्गगण, नौजवान कार्यकर्ता, मीडिया के साथी यहां पर मौजूद हैं। हमें हर घर, हर ब्लॉक, हर बूथ पर यह जाकर पूछना है कि भी कांग्रेस ने 70 साल में नहर लेकर आए, पानी, बिजली, मकान, व्यापारियों को सहूलियत, किसान साथियों को सब्सिडी कांग्रेस के राज के अंदर मिला और भाजपा के राज के अंदर 750 किसान साथी शहीद हुए दिल्ली की बॉर्डर पर। और आज देश में दूसरी बार किसान आंदोलन चल रहा है और इस आंदोलन में हमारे बीच 2 साथी शहीद हुए। भाजपा सरकार के नुमाइंदों ने उनसे एक बार भी बात करने की कोशिश नहीं की। 19 अप्रैल का चुनाव लोकतंत्र को बचाने का चुनाव है और हमारे और आने वाली पीढ़ियों को बचाने का चुनाव है, उनके भविष्य को सुरक्षित रखने का चुनाव है। और आपके बीच जो प्रत्याशी है, किसान का बेटा है, जमीन से जुड़ा हुआ है, इसके परिवार में कभी कोई सरपंच भी नहीं रहा हुआ। और हमारे बीच, हमारे सामने जो प्रत्याशी है वो राजा है। वो आप उनसे मिलने जाओगे तो वो तो मिले ना मिले, उनके आपके बीच, उनके घर के आगे कोई व्यक्ति उनसे मिलाने के लिए आपको 10-10 व्यक्तियों से गुजरना पड़ेगा। और अनिल चोपड़ा से मिलने के लिए आपको सीधा अपने भाई और बेटे होने के नाते मिलने जा सकते हो। हमारे बीच जो चुनौतियां इन 10 दिनों में है, देश आप लोगों पर नजर टिकाए हुए है और ये चुनाव हमारा और नरेंद्र मोदी के बीच का चुनाव है, हमारे भविष्य को बचाने का चुनाव है, हमारे आने वाले भविष्य को बचाने का चुनाव है, युवाओं के भविष्य को बचाने का चुनाव है, नौजवान पीढ़ी के भविष्य को बचाने का चुनाव है। और दूसरी तरफ जो सामंतवादी ताकतें हैं, अगर उनसे पार पा ली तो आने वाला समय हमारा सुरक्षित है। और इस बार अगर कोई अचूक हो गई तो देश के अंदर आने वाला समय में कोई चुनाव होगा नहीं होगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। और अनिल चोपड़ा को टिकट, हमारे जैसे नौजवानों को टिकट, हमारे जैसे नौजवानों को आज rajasthan के अंदर अनेक युवाओं को मौका मिला। ऐसे मौके बहुत कम पार्टियां देती है। ये कांग्रेस पार्टी, rahul gandhi जी और sachin pilot जी की सोच है कि नौजवानों के पीछे बैठे हुए पंक्ति को अग्रिम पंक्ति में बिठाने का काम करते हैं। तो आप सब लोगों से यही विनती करने, हम कोई संगरिया से, कोई हनुमानगढ़ से, कोई भादरा से, कोई जैसलमेर से, कोई नागौर से, सब प्रतिनिधि आप लोगों से निवेदन और विनती करने के लिए आए हैं। इस चुनाव को आपका अपना, आप खुद अनिल चोपड़ा बनकर, खुद कांग्रेस का हाथ का निशान बनकर 19 तारीख को कांग्रेस पार्टी को जिताने का काम करें। जय हिंद, जय भारत।